हेलो स्टूडेंट्स, Maths Zone के यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे दो रेखाओं के मध्य कोण के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यदि हमारे पास दो रेखाएं हैं, आर वेक्टर बराबर A one vector plus lambda B one vector तथा दूसरी रेखा है आर वेक्टर बराबर A two vector plus mu B two vector, मध्य का कोण ज्ञात करने के लिए जो सूत्र होगा वो होगा कॉस थीटा बराबर B one vector dot B two vector upon mod B one vector mod B two vector. तो ये सूत्र होगा। इस सूत्र का प्रयोग करके आप रेखाओं के मध्य का कोण ज्ञात कर सकते हैं। यह बात थी हमारे पास किसकी, जब हमारे पास रेखाएं सदिश रूप में आए। किस रूप में आए? सदिश रूप में आए। सदिश रूप में समीकरण दिया हुआ है हमारे पास, तब हमें ये सूत्र लगाना है। अगर हमारे पास कार्तीय समीकरण आए, कार्तीय रूप में आए, मतलब है कि x minus x one upon A one बराबर y minus y one upon B one, z minus z one upon C one, x minus x two upon A two, y minus y two upon B two, z minus z two upon C two. तो इस प्रकार से हमारे पास अगर दो रेखाएं हैं कार्तीय रूप में जिनके दिक अनुपात समांतर दिक अनुपात, यहाँ देखिए A one B one C one A two B two C two है, तो इसके लिए जो सूत्र लगेगा वो कॉस थीटा का सूत्र लगेगा। किस प्रकार से वो देखते हैं। तो कॉस थीटा हो जाएगा हमारे पास A one A two plus B one B two plus C one C two upon under root में A one square plus B one square plus C one square under root में A two square plus B two square plus C two square. तो ये सूत्र होगा जब हमारे पास समीकरण कार्तीय रूप में दिए हों। इस प्रकार से समीकरण दिए हुए होंगे तो आपको वो सूत्र लगाना है। अब आप एक इंपॉर्टेंट कंडीशन देख लेते हैं। यदि, यदि रेखाएं, यदि रेखाएं परस्पर, यदि रेखाएं परस्पर लंबवत है, यदि रेखाएं परस्पर लंबवत है तो क्या होगा? तो यहाँ पे देखिए कॉस 90 लिखा जाएगा और कॉस 90 की वैल्यू जीरो जाएगी। तो यहाँ से क्या आएगा? यहाँ से आएगा B one vector dot B two vector बराबर zero, B one vector dot B two vector बराबर जीरो। और अगर यहाँ से हम कोशिश करते हैं तो यहाँ पे भी अगर 90 रखेंगे तो कॉस 90 का मान जीरो जाएगा, तो ये चीज़ जीरो जाएगी, तो बचेगा क्या? A one A two plus B one B two plus C one C two बराबर जीरो। तो इस प्रकार से ये आपको दो फॉर्मूले और याद रखने हैं यदि रेखाएं परस्पर लंबवत हो। सदिश समीकरण दिया आएगा तो ये लगेगा और कार्तीय समीकरण दिया आएगा तो ये लगेगा।
अब हम एग्जाम्पल देखेंगे जिससे आपको आइडिया लग जाएगा कि ये क्वेश्चंस किस प्रकार से होंगे। तो अब हम दो क्वेश्चन देख रहे हैं, पहला क्वेश्चन दिया हुआ है सदिश रूप में और दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है कार्तीय रूप में। तो हमें इनका क्या ज्ञात करना है, कोण, इनके मध्य का कोण। तो सबसे पहले बी वन वेक्टर लिख लेते हैं। बी वन वेक्टर का मान क्या है, तीन आई कैप प्लस दो जे कैप प्लस छः के कैप। और बी टू वेक्टर का मान क्या है हमारे पास, आई कैप प्लस दो जे कैप प्लस दो के कैप। तो हमें कॉस थीटा निकालना है, तो कॉस थीटा का सूत्र लगाएंगे B one vector dot B two vector upon mod B one vector mod B two vector. तो बी वन वेक्टर और बी टू वेक्टर का मान रखिए, बी वन वेक्टर का मान तीन आई कैप प्लस दो जे कैप प्लस छः K cap dot I cap plus दो जे कैप प्लस दो के कैप अपॉन, या mod B one B two है तो मॉड में लिख देते हैं बी वन का लिए अपन क्या लिखेंगे, तीन का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर, और इधर अंडररूट में आ जाएगा हमारे पास एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर। तो अब आपको यहाँ पर डॉट प्रोडक्ट करना है और नीचे आपको यहाँ पर स्क्वायर करके संख्याओं को यहाँ पर जोड़ना है और यहाँ पर संख्याओं को जोड़ना है। तो ये हो जाएगा तीन इंटू एक यानी कि तीन प्लस दो दूनी चार प्लस छः दूनी बारह। आई आई को गुणा किया, जे जे को गुणा किया, के के को गुणा किया, ठीक है। ये आगे कैसे गुणा करते हैं ये अपन ने वेक्टर में पढ़ा है पिछले चैप्टर में। तो ये हमारे पास आ जाएगा अंडर रूट नौ प्लस चार प्लस छत्तीस, ये अंडर रूट हो जाएगा एक प्लस चार प्लस चार। इसको अब आपको आगे सॉल्व करना है। अब आगे जोड़ सकते हैं, यहाँ पर जोड़ के लिख दीजिएगा, यहाँ पर भी जोड़ के लिख देंगे। अब हमारे पास है कार्तीय समीकरण। कार्तीय समीकरण में हम किस प्रकार से ज्ञात करेंगे, तो सॉल्यूशन में हम सबसे पहले ए वन की वैल्यू टू, बी वन की वैल्यू टू, सी वन की value one, A two four, B two one और सी टू एट है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, कॉस थीटा का सूत्र लगाएंगे और कॉस थीटा का सूत्र क्या हो जाएगा, मध्य के कोण का सूत्र A one A two plus B one B two plus C one C two upon under root में A one square B one square C one square under root में A two square B two square C two square. यहाँ पर आपको क्या करना है, मान रख देना है। तो हम मान रख देते हैं दो इंटू चार प्लस दो इंटू एक प्लस एक इंटू आठ अपॉन बट्टे में आ जाएगा आपके पास दो का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर, यहाँ अंडर रूट में आ जाएगा चार का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर प्लस आठ का स्क्वायर। अब आपको इसको गुणा करके यहाँ पर नीचे वर्क करके सॉल्व करना है। तो समझ में आ गया आपको, अगर सदिश रूप दिया हुआ है तो कोण ज्ञात करने के लिए ये फॉर्मूला लगेगा, और अगर आपके पास कार्तीय रूप दिया हुआ है तो कोण ज्ञात करने के लिए ये फॉर्मूला लगेगा, ठीक है।